Welcome to all of you, my name is ankit shrivastava. इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि Buoyancy Force क्या होता है। तो फ्लूइड मैकेनिक्स में आप एक टर्म सुने होंगे Buoyancy Force। तो Buoyancy Force बेसिकली क्या होता है? Force exerted by the liquid और फ्लूइड ऑन बॉडी, या हम अलग शब्दों में ये कह सकते हैं कि जो हमारा जो बॉडी का जो वेट है उसके अगेंस्ट वर्क करता है हमारा Buoyancy Force, जो कि फ्लूइड के द्वारा लगाया जाता है। जैसे कि अगर आपका कोई ऑब्जेक्ट अगर फ्लूइड में डूबा हुआ है, जैसे कि आप फिगर में देख सकते हैं ये मेरा ऑब्जेक्ट है और ये डूबा हुआ है एक फ्लूइड में, एक रेक्टेंगल ऑब्जेक्ट है ये, ठीक है, एक रेक्टेंगल ऑब्जेक्ट है जो मेरा फ्लूइड में डूबा हुआ है। तो इसे Buoyancy Force का सामना करना पड़ेगा जो कि डाउनवर्ड डायरेक्शन से आएगा, ठीक है, डाउनवर्ड डायरेक्शन से आएगा, मतलब फ्लूइड जो है बॉडी के अगेंस्ट वर्क करती है, वही Buoyancy Force कहलाता है। मतलब ऐसा फोर्स जो फ्लूइड के द्वारा किसी बॉडी पे लगाया जाता है। अब होता क्या है, इस बॉडी का कुछ ना कुछ अपना एक वेट होगा, तो वो जितना पानी को, जितना अमाउंट ऑफ वाटर को डिस्प्लेस करता है वही उसका Buoyancy Force कहलाता है, ठीक है। तो ज-, जैसे कि आपका बॉडी है, तो इसके बारे में मैं और थोड़ा डिस्कस करना चाहूँगा। ये आपका जो बॉडी है उसका जो सेंट्रल पॉइंट होता है जो कि यहाँ पर, वो कहलाता है सेंटर ऑफ ग्रेविटी। अब सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होता है, जहाँ पर किसी बॉडी का पूरा वेट आ करके एक्ट करता है। CG centre of gravity, centre of gravity क्या होता है, जहाँ आपके बॉडी का पूरा फोर्स आ करके एक्ट करता है, वो कहलाता है आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी। मतलब आप ये कह सकते हैं आपका जो बॉडी का जो पूरा वेट है उसका एक सेंटर को कहते हैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी। इसके अबाउट आपका बॉडी बैलेंस भी हो सकता है, मतलब ये एकदम सेंट्रल पॉइंट है, ठीक है। तो बॉडी का जो वेट है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट करता है, वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट करता है कुछ इस तरीके से, ठीक है। और वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी में अप्लाई होता है, वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी में अप्लाई होता है। कौन? W weight, W equal to M G होता है, मास इनटू ग्रेविटी, ठीक है। तो ये वेट, ये वेट आपके सेंटर ऑफ ग्रेविटी में डाउनवर्ड डायरेक्शन में अप्लाई होता है, ठीक है। अब जैसे आपका बॉडी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी उसका सेंट्रल पॉइंट कहलाता है, वैसे ही हमारे पास एक और एक पॉइंट आता है centre of buoyancy. Centre of buoyancy जो फ्लूइड का सेंटर होता है। अगर सीजी हमारा सेंटर ऑफ ग्रेविटी अगर हमारा किसी बॉडी का सेंटर है, तो जो सेंटर ऑफ बायोन्सी है वो हमारा, आ, फ्लूइड का या वाटर का सेंटर है, ठीक है। तो ये कहलाता है हमारा centre of buoyancy, centre of buoyancy. तो ये क्या होता है, ये वो सेंटर होता है जहां पर आपका, आपका बॉडी का फोर्स एक्ट करता है। कौन सा वाला?
कौन सा फोर्स? यहाँ पर आपका Buoyancy Force एक्ट करता है। तो आप यह कह सकते हैं कि जो आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वहाँ पर आपका बॉडी का पूरा होल वेट कंसंट्रेट करता है। वहीं दूसरी तरफ सेंटर ऑफ बॉयंसी वाला पॉइंट है जहाँ पर आपका Buoyancy Force एक्ट करता है। और Buoyancy Force किसके द्वारा लगाया जाता है? फ्लूइड के द्वारा लगाया जाता है। अब कुछ भी हो सकता है, वहाँ पर वाटर भी हो सकता है, मरकरी भी हो सकता है, कोई भी फ्लूइड हो सकता है, वो फोर्स Buoyancy Force लगाता है। जब आप स्विमिंग पूल में तैरते हैं या स्विमिंग पूल में अगर आप बॉल फेंक दिए, किसी भी पानी में अगर कोई भी चीज़ फ्लोट कर रही है, तैर रही है, तो उसे जो नीचे से जो ऊपर की तरफ जो रिएक्शन मिल रहा है उसे कहते हैं Buoyancy Force। तो आप अपने आप को स्विमिंग पूल में कंसिडर करके देखो, तो जब आप स्विमिंग पूल में होते हो तो आपका डब्ल्यू वेट नीचे की तरफ एक्ट कर रहा है और आपका भी एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा, ठीक है। वैसे ही फ्लूइड की तरफ से भी एक सेंटर ऑफ बॉयंसी भी होता है, ठीक है। तो वहीं से आपको Buoyancy Force मिलता है और आप फ्लोट कर पाते हो। पर इसमें भी अलग-अलग कंडीशंस आती है कि कब आप अनबैलेंस होगे, कब आप स्टेबल रहोगे। तो अब हम ये जानेंगे कि हमारे बॉडी पे तो आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी लग रहा है और नीचे से उसके अगेंस्ट, सेंटर ऑफ ग्रेविटी के अगेंस्ट आपका सेंटर ऑफ बॉयंसी यानी कि Buoyancy Force भी एक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर हमारे पास तीन प्रकार की सिचुएशन आती है। एक सिचुएशन ऐसी होगी जिसमें हम बॉडी को थोड़ा सा हम टिल्ट करेंगे और टिल्ट करके ये देखेंगे कि वापस से वो अपने पोजीशन पे आ जाती है कि नहीं। अगर वो टिल्ट करने के बाद अगर वापस से अपने पुरानी पोजीशन पे आ जाती है, जैसे कि ये हमारा जो बॉडी आप देख सकते हो, इस बॉडी को आप देखो, इसको हम लोग राइट तरफ थोड़ा सा टिल्ट करेंगे और टिल्ट करने के बाद हम इसे छोड़ करके देखेंगे। अगर ये आ, हमारे छोड़ने के बाद अगर ये वापस से अपने इनिशियल पोजीशन में यानी कि इस कंडीशन में आ जाती है, सीधी हो जाती है, तो वो कहलाएगा स्टेबिलिटी की कंडीशन, ठीक है। अगर वो इस पोजीशन पे नहीं आ पाती तो वो कहलाएगा अनस्टेबिलिटी, ठीक है। और अगर हम उसे हिला ही नहीं पा रहे हैं, अगर वो मूव ही नहीं कर रहा है, तो वो कहलाएगा न्यूट्रल कंडीशन। तो हम लोग वन बाय वन इस सिचुएशन को समझ, समझते हुए चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे स्टेबिलिटी की कंडीशन। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, स्टेबिलिटी की कंडीशन में आपका क्या होगा, जब आप बॉडी को थोड़ा सा टिल्ट किए और टिल्ट करने के बाद आप उसे छोड़ दिए, तो अगर ये वापस से अपने पुराने पोजीशन में आ जाता है, वापस अगर पुराने पोजीशन में आ जाता है, वापस से सीधा हो जाता है, तो ये कहलाएगा स्टेबिलिटी कंडीशन, ठीक है। ध्यान से सुनिए, ये कहलाएगा स्टेबिलिटी कंडीशन, ठीक है। तो ये तब होगा, स्टेबिलिटी की कंडीशन तब होगी जब सेंटर ऑफ बॉयंसी आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी के ऊपर शिफ्ट हो जाए। अब भाई ये कैसे होगा? भाई जब आप कभी भी किसी भी ऑब्जेक्ट को, फ्लोटिंग ऑब्जेक्ट को जब आप छेड़ते हो या ज़बरदस्ती उस आ, उसे हिलाते हो, ठीक है, या उसे डिस्टर्ब करते हो कहना चाहिए, तो उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी मूव करता है, उसका सेंटर ऑफ बॉयंसी भी मूव करता है। तो इसके साथ साथ एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है, मतलब क्या क्या सिचुएशन हो सकती है वहाँ पर, कभी आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी नीचे आ गया, कभी आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऊपर चला गया, ठीक है, अलग अलग सिचुएशन आ सकती है। तो हम इस सिचुएशन को समझेंगे जब आपका सेंटर ऑफ बॉयंसी गलती से सेंटर ऑफ ग्रेविटी के ऊपर आ गया तो क्या होगा। तो सबसे पहली चीज जो समझते चलते हैं हम लोग, ध्यान से समझना इसको, हमारा जो बॉडी वेट है वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे एक्ट करता है। हमारा जो बॉडी वेट है सेंटर ऑफ ग्रेविटी वाले पॉइंट पे एक्ट करता है, यानी कि इस पॉइंट पे एक्ट करेगा, मतलब सेंटर ऑफ ग्रेविटी हमारा इस पॉइंट पे एक्ट करेगा, ठीक है। अब सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे जो फोर्स एक्ट कर रहा है या जो वेट एक्ट कर रहा है वो हमारा बॉडी वेट है। तो बॉडी वेट हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में ही एक्ट करेगा ना, थोड़ी ना ऊपर एक्ट करेगा। बॉडी वेट हमेशा हमेशा बॉडी वेट आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट करता है क्योंकि ग्रेविटी के कारण, ठीक है। तो यहाँ से सेंटर ऑफ ग्रेविटी में जो फोर्स का डायरेक्शन है W, वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा, आप देख सकते हैं फिगर से, ठीक है। वहीं दूसरी तरफ वहीं दूसरी तरफ जो सेंटर ऑफ बॉयंसी है वो क्या चीज़ है, ऐसा सेंटर है जहां पर फ्लूइड अपना फोर्स लगा रहा है। सेंटर ऑफ बॉयंसी ऐसा पॉइंट है जहां पर फ्लूइड अपना फोर्स लगा रहा है बॉडी को फ्लोट कराने के लिए, यानी कि बॉडी को तैराने के लिए, बॉडी को ऊपर उठाने के लिए। तो सेंटर ऑफ बॉयंसी पे लगने वाला जो बॉयंसी फोर्स है उसका डायरेक्शन भी हमेशा अपवर्ड डायरेक्शन ही होगा। सेंटर ऑफ बॉयंसी फोर्स को अगर मैं एफ से शो करूँ तो इसका डायरेक्शन हमेशा ऊपर होगा। एक चीज मैं यहाँ पर क्लियर करना चाहता हूँ, आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऊपर हो चाहे नीचे हो, सेंटर ऑफ बॉयंसी ऊपर हो चाहे नीचे हो, या कोई भी कंडीशन आ जाए, सेंटर ऑफ ग्रेविटी में हमेशा डब्ल्यू वेट नीचे पड़ेगा और जो सेंटर ऑफ बॉयंसी है उसमें आपका बॉयंसी फोर्स हमेशा ऊपर की तरफ एक्ट करेगा। ये हर कंडीशन में, चाहे हमारा सेंटर ऑफ बॉयंसी किसी भी तरफ हो, चाहे ऊपर हो चाहे नीचे हो, ये कंडीशंस हमेशा अप्लाई करेगी कि बॉयंसी फोर्स हमेशा ऊपर की ओर एक्ट करेगा और सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे लगने वाला डब्ल्यू वेट नीचे की तरफ एक्ट करेगा, ठीक है। अब हम इसे थोड़ा सा टिल्ट करके देखते हैं। जब हम इसे थोड़ा सा टिल्ट करके देखते हैं तो अगर मैं दोनों पॉइंट को अगर मैं ग्रे लाइन से जोड़ करके दिखाऊं आपको, ग्रे लाइन से जोड़ करके दिखाऊं और वापस से मैं इस फोर्स को बना दूं, वापस से मैं अगर इस फोर्स को बना दूं, ठीक है, तो क्या होगा, ध्यान से देखते चलिए। सेंटर ऑफ बॉयंसी पे लगने वाला फोर्स था मेरा F, जो कि ऊपर की तरफ लग रहा था, जो कि ऊपर की तरफ लग रहा था। सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे लगने वाला फोर्स W, W force या W weight मेरा डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रहा था। सही बनाया हूं मैं? अब यहाँ पर एक चीज आप देखो, यही इमेज को मैं यहाँ पर एक सरल शब्दों में बना करके दिखाता हूँ। फोर्स F ऊपर, W wait नीचे, तो ये एक तरीके का कपल बन गया, ये एक तरीके का कपल बन गया। अब ये कैसा टाइप का कपल है, अगर इसे मैं फ्री छोड़ दूं तो ये किस तरफ रोटेट करेगा, अगर मैं इसे फ्री छोड़ दूं तो ये किस तरफ रोटेट करेगा, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा ना, ये वाला कपल क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा ये वाला कपल, ठीक है। अब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर ये कपल रोटेट करेगा तो अगर ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा तो मेरा बॉडी तो वापस इनिशियल पोजीशन पे आ जाएगा, मेरा बॉडी वापस इनिशियल पोजीशन पे आ जाएगा और वो बैलेंस हो जाएगा। इसका मतलब है ये था स्टेबिलिटी का कंडीशन, ठीक है। तो स्टेबिलिटी के कंडीशन में क्या होगा, स्टेबिलिटी की कंडीशन आपकी तब रहेगी जब आपका centre of buoyancy centre of gravity के ऊपर आ जाए, ठीक है। सेंटर ऑफ बॉयंसी पे लगने वाला फोर्स हमेशा अपवर्ड होगा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे लगने वाला W force, W weight हमेशा डाउनवर्ड होगा। और अगर आप उसे थोड़ा सा टिल्ट करके या थोड़ा सा डिस्टर्ब करके देखें तो आप ये वाला फिगर अचीव करेंगे, ये वाला फिगर। और इस पे आप देख सकते हैं सेंटर ऑफ बॉयंसी पे फोर्स ऊपर लग रहा है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे डब्ल्यू लोड नीचे लग रहा है। और अगर इस फोर्स को अगर आप रिजॉल्व करके कुछ इस तरीके से देखें तो आपको दिखेगा कि ये एक कपल बना रहा है जिसका डायरेक्शन है एंटी क्लॉकवाइज, मतलब घड़ी की उल्टी दिशा में, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज। अब ये एंटी क्लॉकवाइज जाएगा, इसका डायरेक्शन अगर ऐसा है बोल रहा हूँ मैं, इस डायरेक्शन में मूव करेगा तो वापस से अपने इनिशियल स्टेट में आ जाएगा जो कि ये वाला स्टेट है, ठीक है। तो ये था Buoyancy Force का स्टेबिलिटी कंडीशन, ठीक है। अब आगे हम ये देखेंगे कि अनस्टेबिलिटी में क्या होता है। तो अब हम स्टेबिलिटी समझ चुके हैं, तो अब हम समझेंगे अनस्टेबिलिटी प्रॉब्लम के बारे में, ठीक है। तो अनस्टेबिलिटी प्रॉब्लम क्या होगी, जिसमें हम बॉडी को फिर से डिस्टर्ब करेंगे, फिर से हम उसे टिल्ट करेंगे, फिर से हम उसे कुछ इस तरीके से टिल्ट करेंगे और टिल्ट करके देखेंगे कि वापस अपने पुराने पोजीशन पे आ पाती है कि नहीं आ पाती है। अगर आ जाती है तो ये स्टेबिलिटी की कंडीशन कहलाएगी, और अगर बॉडी अपने पुराने कंडीशन में इनिशियल स्टेट में नहीं आ पाती है, उसमें आने में फेल हो जाती है, असमर्थ हो जाती है, तो वो कहलाएगा अनस्टेबिलिटी कंडीशन। तो हम इसे फिजिकली ट्राई करके देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले centre of gravity, centre of gravity कौन सा पॉइंट है जहां पर आपका बॉडी का वेट आकर के एक्ट करता है, वो आपका बॉडी का सेंटर है जहां पर आपका बॉडी का पूरा वेट कंसंट्रेट होता है। तो आ, हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर लगने वाला वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा, ये हमेशा यहाँ पर लगने वाला वेट हमेशा आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में होता है। तो यहाँ पर डाउनवर्ड में डब्ल्यू लगा दिया, डाउनवर्ड फोर्स डब्ल्यू यहाँ पर लगा दिया। यहाँ पर लगेगा कुछ इस तरीके से डाउनवर्ड डब्ल्यू, डाउनवर्ड डब्ल्यू, ठीक है। सेंटर ऑफ बॉयंसी का मैं आपको बताया था कि ऐसा फोर्स है जो फ्लूइड के द्वारा लगाया जाता है किसी बॉडी पे, तो इसका डायरेक्शन हमेशा अपवर्ड होता है, चाहे इनका पॉइंट कहीं भी चला जाए, ठीक है। तो सेंटर ऑफ बॉयंसी अगर मैं एफ से शो करूँ तो ये अपवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। अब मैं फिर से, अब मैं इसे टिल्ट करके देखता हूँ। अब मैं इसे थोड़ा सा टिल्ट किया, थोड़ा सा डिस्टर्ब किया, तो मैं ये देखूंगा कि ये पानी में अपने आप को संभाल पाता है कि नहीं, ठीक है। तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे मेरा जो फोर्स लग रहा था वो नीचे की तरफ लग रहा था, तो ये मैं नीचे डब्लू को कुछ इस तरीके से शो कर दिया, ठीक है। मैं डब्लू को कुछ इस तरीके से नीचे शो कर दिया, ठीक है। सेंटर ऑफ बॉयंसी पे लगने वाला फोर्स मेरा अपवर्ड डायरेक्शन है, तो मैं यहाँ पर लगने वाला सेंटर ऑफ बॉयंसी का फोर्स एफ लगा दिया, ठीक है। अब मैं इसको समझने के लिए कि इसका डायरेक्शन क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है, मैं ये दोनों पॉइंट को जोड़ करके देखता हूँ। मैं दोनों पॉइंट को जोड़ करके देखता हूँ। अब अगर आप इस डायग्राम को अच्छे से देख पा रहे होंगे तो अगर मैं इसे फिर से यहाँ पर बनाऊँ, फिर से मैं यहाँ पर बना करके दिखा दूँ आपको, फिर से मैं अगर इसे बना करके दिखा दूँ तो आपको क्या दिखता है बताना। अ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एफ फोर्स ऊपर की तरफ लग रहा है, डब्ल्यू फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है, पर उससे हमें मतलब नहीं है। इसका डायरेक्शन को देखो, ये क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश कर रहा है ऑब्जेक्ट को, ये ऑब्जेक्ट को क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश कर रहा है। तो आ, ये क्लॉकवाइज घुमा रहा है। तो अगर मैं किसी बॉडी को डिस्टर्ब किया तो उस पर बनने वाला जो कपल है, कपल बोलते हैं इसको, कपल मोमेंट के जैसे ही होता है कपल, तो बनने वाला कपल क्लॉकवाइज डायरेक्शन प्रोवाइड करा रहा है। तो अगर मेरे इस ऑब्जेक्ट में अगर क्लॉकवाइज रोटेशन चालू हो गया तो, तो ये मेरा ऑब्जेक्ट पूरा ही डूब जाएगा, ये अपने पुराने स्टेट में आना छोड़ करके ये पूरा डूब जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसमें ये क्लॉकवाइज कपल फॉलो कर रहा है, तो क्लॉकवाइज कपल फॉलो करके ये अपने पुराने स्टेट में तो नहीं आ पाएगा, उल्टा ये अपनी स्टेबिलिटी खोल खो करके डूब सकता है। तो ये था मेरा अनस्टेबिलिटी का कंडीशन, ठीक है। तो हम फोर्स को रिजॉल्व करके ये देख सकते हैं कि हमारा बॉडी स्टेबल है कि अनस्टेबल है। स्टेबल की पहचान कैसी होगी, अगर हमारा बॉडी थोड़ा सा डिस्टर्ब करने के बाद अगर वापस अपने इनिशियल पोजीशन पे आ जाता है तो वो कहलाएगी मेरी स्टेबिलिटी की कंडीशन। अगर मैं अपने बॉडी को डिस्टर्ब करूँ किसी फ्लूइड में जो तैर रहा है, और अगर डिस्टर्ब करने के बाद अगर वो अपने इनिशियल स्टेट में नहीं आ पाता तो वो अनस्टेबिलिटी की कंडीशन होगी। और हम इसे कैलकुलेट कैसे करेंगे, ऐसे ही फोर्स को रिजॉल्व करके। तो ये समझ में आया होगा आपको। लास्ट कंडीशन जो हमारे पास आती है वो कहलाती है न्यूट्रल कंडीशन। अब न्यूट्रल कंडीशन में क्या होता है आपका, न्यूट्रल कंडीशन में आपका सेंटर ऑफ बॉयंसी और सेंटर ऑफ ग्रेविटी एक ही पॉइंट पे कोइंसाइड करते हैं। कहने का मतलब एक ही पॉइंट पे ये दोनों आ जाते हैं, ठीक है। स्टेब, स्टेबिलिटी और अनस्टेबिलिटी में क्या होता था, कभी सेंटर ऑफ ग्रेविटी नीचे आ गया, कभी ऊपर आ गया, ऐसा कुछ होता था उस पर। पर न्यूट्रल कंडीशन में क्या होता है, न्यूट्रल कंडीशन में दोनों के दोनों पॉइंट सेंटर ऑफ बॉयंसी और सेंटर ऑफ ग्रेविटी दोनों को ही एक ही पॉइंट पे आकर के कोइंसाइड करते हैं, एक ही पॉइंट पे आकर के मर्ज हो जाते हैं। तो इसके कारण क्या होता है, इसके कारण क्या होता है, ऊपर से जो आपका डाउनवर्ड डब्ल्यू वेट लग रहा था वो भी सेम पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेट कर रहा है, वो भी सेम पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेट कर रहा है, और जो नीचे से आपका जो सेंटर ऑफ बॉयंसी पे जो Buoyancy Force एक्ट कर रहा था वो भी सेम पॉइंट पे आकर के कॉन्सेंट्रेट हो जाता है। इसके कारण क्या होता है, आपका बॉडी टिल्ट ही नहीं होता, मूव ही नहीं करता, तो उसमें स्टेबिलिटी और अनस्टेबिलिटी की कंडीशन ही नहीं आती, क्योंकि दोनों फोर्स एक दूसरे को बैलेंस करके रख दिए हैं। जितना आपका डब्ल्यू वेट है उतना ही Buoyancy Force भी उसे ऊपर की ओर प्रोवाइड कराएगा। कभी ऐसा नहीं होगा कि Buoyancy Force का वैल्यू डब्ल्यू वेट से ज़्यादा हो गया या डब्ल्यू वेट Buoyancy Force से ज़्यादा हो गया। हर कंडीशन में, हर कंडीशन में आपका डब्ल्यू वेट, बॉडी का जो डब्ल्यू वेट है वो और फ्लूइड द्वारा लगाया गया Buoyancy Force हर कंडीशन में आपके इक्वल होंगे। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि Buoyancy Force डब्ल्यू वेट से ज़्यादा हो गया या डब्ल्यू वेट Buoyancy Force से ज़्यादा हो गया। तो चूँकि अगर ये दोनों की वैल्यू सेम है और दोनों के दोनों सेम पॉइंट पे एक्ट कर रहे हैं और वो भी एक दूसरे के ऑपोजिट एक्ट कर रहे हैं, तो ये एकदम न्यूट्रल कंडीशन है, ये एकदम न्यूट्रल कंडीशन है, ठीक है, इसलिए इसे न्यूट्रल कंडीशन कहा जाता है, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे। तो हमारी जो बॉडी है बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होगी और ना तो ये डूबेगी ना तो हिलेगी, ये स्थिर रहेगी, न्यूट्रल कंडीशन है, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।